So hi friends, good morning. कैसे हैं आप लोग? सब बढ़िया। आज फ़ोर्थ में है और हम आज की टॉप, वैसे एक्चुअली आज ग्यारह सवाल हैं तो टॉप टेन या इलेवन क्वेश्चन हैं। और फ्रेंड्स आज बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मुझे मिले हैं जिनकी पूरी डिटेलिंग करी है मैंने आपके लिए, पूरी एडिशनल कॉन्सेप्ट एलेबोरेशन पूरा लाया हूं मैं, ताकि उससे जितने भी और सवाल बन सकते हैं आपको मिल जाए। तो आज सिर्फ दस ग्यारह सवाल नहीं है, बहुत सारे एडिशनल जानकारी मिलेंगी आपको which are very very essential for all the examinations. तो वीडियो पूरा देखिएगा। एक चीज और फ्रेंड्स, आज दिन में एक बहुत अच्छा वीडियो आने वाला है। इकोनॉमिक्स का पहला वीडियो तो आ ही चुका था, आज हम सेकंड पार्ट लाएंगे, ठीक है। तो बैकग्राउंड हम लोग फर्स्ट वीडियो में रख चुके हैं, अब एक्चुअल टर्म्स पे आएंगे। तो आज की वीडियो में बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊंगा। क्या समझाऊंगा? वही सारे अजीब से वर्ड्स जो हमें इकोनॉमिक्स में देखने को मिलते हैं और इनके फैक्ट्स दिख जाते हैं पर मतलब कई बार कंफ्यूजिंग लगता है। कौन से words? GDP, GNP, NNP, depreciation, उसके बाद national income, personal income, personal disposable income, factor cost, market price, उसके बाद सीपीआई, डब्ल्यूपीआई, जीडीपी डिफ्लेटर, डेप्रिसिएशन, ये सारे वर्ड्स, ये सारे वर्ड्स हम लोग इतना पेपर में पढ़ते हैं पर इनके मतलब में अक्सर डाउट्स रहती है, डेफिनेशन में भी और आपस से कंपैरिजन में भी, ठीक है। और इस कारण से इकोनॉमिक्स को हम मुश्किल समझने लगते हैं। आज के वीडियो में जो आज दिन में आएगा, इन सारी चीजों को मैं बहुत ही सिंपल भाषा में समझाऊंगा। इसका जो करंट अफेयर्स वाला पार्ट है वो तो हम पढ़ते ही रहते हैं कि जीडीपी ग्रोथ रेट क्या है, कैसे है, वो सब, पर बैक ट्रैक करके, बैक लिंक करके डेफिनेशन भी पता होनी चाहिए आपको। वो पार्ट आज बड़ी सिंपल भाषा में समझाऊंगा। वो आफ्टरनून मतलब लगभग चार पांच बजे तक वो वीडियो आ जाएगा, ठीक है। और एक चीज और फ्रेंड्स, एक नॉर्थ ईस्ट में बहुत इंपॉर्टेंट इशू काफी टाइम से चल रहा है, डिस्प्लेस्ड ट्राइबल्स, एक ब्रू कम्युनिटी है उसके ऊपर, ठीक है। uh, उसके ऊपर वीडियो मैं कल बनाऊंगा। एक्चुअली उसका क्वेश्चन मैंने आज रखा है, बट आज सिर्फ ऑब्जेक्टिव सवाल रखा है उसके ऊपर, पर उसका पूरा डिटेल टॉपिक वीडियो मैं कल बनाऊंगा आफ्टरनून में। वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चंस के हिसाब से भी, ऑब्जेक्टिव में भी, सब्जेक्टिव में भी। तो उसके ऊपर डिटेल वीडियो कल आएगा। उसके ऊपर अग्रीमेंट भी कुछ हो चुके हैं जनवरी में, उन्हें डिस्प्लेस करा जा, मतलब डिस्प्लेस हो चुके हैं, उन्हें रीसेटल करने का अग्रीमेंट हो चुका है, ठीक। तो उसके ऊपर हम पूरी बात करेंगे। आइए अब आज के सवाल शुरू करते हैं। दो वीडियोस को आज इकोनॉमिक्स का और कल उस टॉपिक का ब्रू कम्युनिटी के बारे में देखना मत भूलिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहला सवाल देखिए आज का। सो, बहुत सारी इंपॉर्टेंट आज स्कीम्स देखने को मिली हैं, उसमें पहला पढ़ लीजिए। Which is the nodal ministry for the VDVK, मतलब कि वन धन विकास कार्यक्रम। तो ये जो कार्यक्रम या प्रोग्राम या स्कीम है वन धन विकास कार्यक्रम, ये इसकी नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है? फ्रेंड्स अब ध्यान दीजिएगा, जो मैं आपको बोलता हूं स्कीम्स में हर बार नोडल मिनिस्ट्री आपको याद करना चाहिए, उसकी इंपॉर्टेंस यहां पे देखिएगा। क्यों प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है, पहली बात तो वन धन का मतलब समझ रहे हैं आप लोग, फॉरेस्ट रिसोर्सेज, ठीक है, सारे नहीं, कुछ एक तरह के फॉरेस्ट रिसोर्सेज। यहां पे मेनली माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की बात हो रही है, ठीक है, कुछ और भी उसमें आते हैं बट मेनली उनकी बात हो रही है। अब इस प्रोग्राम की नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है?
अब अगर आपको पता नहीं है ना तो आप कंफ्यूज कर सकते हैं, बिकॉज क्योंकि वन फॉरेस्ट की बात हो रही है तो आप फॉरेस्ट मिनिस्ट्री सोच सकते हैं, ए ऑप्शन। फॉरेस्ट में कई ट्राइबल्स रहते हैं तो आप ट्राइबल भी सोच सकते हैं, ठीक। कई माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का रोल एग्रीकल्चर में भी होता है तो आप एग्रीकल्चर भी सोच सकते हैं। और हर ग्राम में पंचायती, ग्राम पंचायत, ग्राम सभा होती है तो आप पंचायती राज भी सोच सकते हैं। इसीलिए मैं कहता हूं ऑब्जेक्टिव एग्जाम में एग्जैक्ट चीज पता होनी चाहिए, वरना दिमाग कौन सा सिक्स सेंस लगा के लॉजिक फिट कर दे, और क्योंकि आंसर चारों हो सकते हैं। इसलिए मैं कहता हूं, और यही कारण है कि कई बार जीके वाले सेक्शन में हमारे आधे एक नंबर से रह जाता है क्योंकि हम तुक्के लगाते हैं। अब ये तुक्का ही होगा क्योंकि आंसर सिर्फ एक होता है। चलिए आंसर के बता दूं मैं आपको, the answer is ministry of tribal affairs. तो फॉरेस्ट के अंडर नहीं, ट्राइबल अफेयर्स के अंडर ये पर्टिकुलर एस्पेक्ट आता है, ठीक है। अब ये प्रोग्राम के मैं बता दूं आपको, प्रोग्राम का नाम समझ गए, वन धन। वन का जो धन है, फॉरेस्ट का जो यू नो, जो भी रिसोर्सेज हैं, विकास, उसके विकास का कार्यक्रम। अब थोड़ा स्कीम के बारे में पढ़िए, वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें कदम लिया गया है। मैं पहले दो क्वेश्चन बताऊंगा, वन और टू, फिर जो हुआ है, जो डेवलपमेंट करेंटली है उसको सेकंड क्वेश्चन के बाद बताऊंगा। पहले स्कीम के बारे में जान लीजिए। सो वन धन विकास कार्यक्रम जो है, it is an initiative, it is an initiative aiming at livelihood generation for tribal population by utilising the wealth of forest, that is one Dhan. ये ऑफिशियल पूरा इसका डिस्क्रिप्शन है। एक बात फ्रेंड्स पूछनी थी आपसे, ये जो चीजें हैं जो ट्राइबल लाइवलीहुड पे डिपेंडेंट, मतलब उसके बारे में टॉपिक्स होते हैं, आर दे इंपॉर्टेंट और नॉट? क्या लगता है आपको? Very very important. Climate change, agriculture और ये क्लाइमेट चेंज, एग्रीकल्चर और ट्राइबल अफेयर्स, इससे इंपॉर्टेंट कुछ नहीं होता आज की डेट में, एग्जामिनेशंस में भी और कंट्री गवर्नेंस में भी। तो ध्यान रखिएगा, समझ गए? Aiming at livelihood generation for tribal population by utilising the wealth of forest, मतलब कि वन धन। अब जो वन धन विकास कार्यक्रम है ये क्या एम करता है? Utilising the traditional knowledge and skill set of tribal people by adding technology and information technology, IT और बाकी टेक्नोलॉजी को इन्वॉल्व करके for upgradation of output at, at each stage and to convert the tribal skill set into a profitable economic activity. तो उनकी स्किल सेट को हम टेक्नोलॉजी से जोड़ के जो भी उनकी एक्टिविटीज है उसे अपग्रेड करके एक प्रॉफिटेबल इकोनॉमिक एक्टिविटी की तरफ ले जाएंगे, तो ट्राइबल डेवलपमेंट काफी इक्विटेबल और बैलेंस तरीके से हो पाएगा, ठीक है। ये इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव है। अब आगे देखिएगा कुछ फैक्ट्स। सो वन धन विकास कार्यक्रम, it seeks to promote and leverage the collective strength of tribal people to achieve a viable scale. तो कलेक्टिवली उन सबकी स्किल सेट को यूज करके, अब देखिए कितनी सिंपल भाषा में समझा है और पूरा प्रोग्राम क्लियर हो गया। अगर आपने इस भाषा में बोल दिया, ठीक है, या फिर लिख दिया किसी भी ऑब्जेक्टिव एग्जाम, सब्जेक्टिव एग्जाम से ऐसे में, बस नंबर आ गया आपके, घुमाना नहीं पड़ेगा आपको इधर से उधर चीजों को, ठीक है। फैक्ट अब देख लीजिए, अप्रैल फोर्टीन्थ 2018 को प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लॉन्च किया था वन धन योजना, ठीक।
कहां लॉन्च किया था? बीजापुर छत्तीसगढ़ में, ठीक है, जिसके अंडर एक वन धन विकास केंद्र, इसी कार्यक्रम के अंदर वन धन विकास कार्यक्रम के अंदर वन धन विकास केंद्र होते हैं, उसे सेटअप किया था पहला छत्तीसगढ़ में बीजापुर में। This name is very very important now for all the examinations, कहीं भी पूछ लेते हैं सब चीजें, ठीक है। It started as a pilot project at the cost of rupees 25 lakhs, जिसमें से 25% स्टेट गवर्नमेंट ने दिया था। तो ये स्टार्टिंग पॉइंट बता दिया। और ये जो ग्रुप था, ये जो पहला पायलट प्रोजेक्ट बना था, इसमें इस वन धन विकास केंद्र it cater to 10 SHGs, तो 10 सेल्फ हेल्प ग्रुप जो थे, 30 ट्राइबल्स ईच, ट्राइबल गैदरर्स जो होते हैं, तो एक ग्रुप में 30 ट्राइबल गैदरर्स थे और ऐसे 10 सेल्फ हेल्प ग्रुप को इस केंद्र से अटैच या फिर वो उनको सर्विस देते थे, ठीक है। अब करंट स्टेटस देख लीजिए। The scheme of Van Dhan Kendra is operational in 22 states with significant tribal population in the country and has the potential to benefit almost 1.1 crore tribal families in the country. 22 states में ऑपरेशनल है ये। ये रही बैकग्राउंड, ठीक है। अब इसका यूज कैसे कर रहे हैं आज की न्यूज में, वो मैं क्वेश्चन नंबर 2 के बाद बताऊंगा। तो समझ गए आप, ये पूरी कहानी थी हमारी वन धन विकास कार्यक्रम के बारे में, which is a very important scheme, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है आने वाले एग्जाम्स के लिए। चलिए आगे चलते हैं। इस क्वेश्चन के बाद मैं पूरी कहानी कनेक्ट करके बताऊंगा आपको। क्वेश्चन नंबर 2 देख लीजिए। Which ministries issues the MSP minimum support price for minor forest produce? Minor forest produce क्या होती है, मैंने कुछ हफ्तों पहले एक वीडियो में पूरा कवर करवाया था आपको, आज भी थोड़ी सी लिस्ट दूंगा मैं आपको। आपको बताना है, देखिए जैसे एग्रीकल्चर क्रॉप होती है ना, चावल गेहूं हो गया, राइस वीट और इन सब के लिए एमएसपी आती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। उसी तरह से माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की भी एमएसपी आती है। ये एमएसपी कौन सी मिनिस्ट्री इशू करती है ये आपको बताना है। ऑप्शंस वही रखे मैंने, फॉरेस्ट्री की मिनिस्ट्री, ट्राइबल अफेयर्स, एग्रीकल्चर है, Panchayati Raj. You can confuse between forestry, tribal, agriculture भी कंफ्यूजिंग लग सकता है because you know उनका रोल तो एमएसपी में वैसे ही रहता है। इसका आंसर है ट्राइबल अफेयर्स, ठीक है। तो जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होती है ये कौन से होते हैं, मैं आपको दोबारा इस क्वेश्चन के बाद रिपीट करता हूं। उनकी जो एमएसपी होती है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो कौन डिसाइड करता है, कौन इशू करता है? Ministry of tribal affairs. Clear है? चलिए आप थोड़ा समझ लीजिए इसके बारे में। सो, अब ये रही वो आज की न्यूज, कल की न्यूज मतलब जो हम आज कवर कर रहे हैं, जिसके लिए ये पूरी कहानी और क्वेश्चंस मैंने बनाए थे। सो कोविड नाइनटीन की वजह से प्रॉब्लम्स आ रही है, इकोनॉमी स्लो डाउन हुई है, चीजें लॉकडाउन है। अब ट्राइबल्स की लाइवलीहुड को रिकवर करने के लिए माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का procurement could be a very good starting point for recovery from COVID nineteen problem, और यही सरकार कर रही है। तो the ministry of tribal affairs has advised all the states to speed up procurement operations for MFP, minor forest produce, to support the tribals for recovery from the COVID-19 lockdown situation.
तो बढ़िया स्टेप लिया जा रहा है। एंड प्रोग्रेस ये है कि the states have initiated the progress process of procurement of MSPs, मतलब कि minus minor forest produce, and the operation has begun in 10 states. 10 state में माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का प्रोक्योरमेंट चालू भी हो गया है, ठीक है। ये कहानी है। अब सवाल ये है कि हम, मैं वन धन केंद्र की जो पिछले सवाल में बात करता हूं क्यों कर रहा था, ये प्रोक्योरमेंट का नोडल पॉइंट पता है क्या होगा? वन धन केंद्र। इनको ही सेंटर पॉइंट बनाया जाएगा जिसके थ्रू ये प्रोक्योरमेंट करा जाएगा, इसलिए दोनों खबरें बहुत इंपॉर्टेंट है। अब थोड़ी और डिटेल ले लीजिए। फर्स्ट में 2020 को there was announcement of revised MSPs. तो जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं उनके रिवाइज्ड एमएसपीज जो minor forest produce, minor forest produce, ठीक है, ऐसे 49 आइटम्स जो थे इनका जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस था एमएसपी, वो ट्राइबल मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया है कब? फर्स्ट में 2020 को, ठीक है। So announcement of revised MSP for 49 items of forest produce, ठीक है। अ, इसमें माइनर भी जोड़ देना, ये माइनर वालों की बात हो रही है, ठीक है। और ये करा मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने। तो ये पूरी खबर थी। तो पहले तो 1 मई को अनाउंस करते हैं 49 माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की एमएसपी और प्रोक्योरमेंट भी 10 स्टेट ने चालू कर दिया, बाकी भी जल्दी करेंगे, ठीक है। अ, स्टेट्स, अब यहां जो फर्स्ट क्वेश्चन वाली बात थी, states have appointed one Dhan Kendra as their primary procurement agent for MFP procurements from haat bazaars. तो ये प्रोक्योरमेंट में वन धन केंद्र का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस स्कीम के बारे में पहले बता चुका हूं मैं आपको, इसलिए दोनों कनेक्टेड है। अब खबर समझ में आ गई, वन धन केंद्र उसकी पूरी जानकारी, उसके बाद माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की जानकारी, उनकी एमएसपी की जानकारी जो डिक्लेयर करा गया है, और उनके प्रोक्योरमेंट की जानकारी। तो इस तरह से चेन बन जाती है। और काम क्या है, ट्राइबल पॉपुलेशन को कोविड नाइनटीन लॉकडाउन के बाद रिकवरी, इकोनॉमिक रिकवरी के रास्ते के लिए ये चीज काफी अच्छी हो सकती है, वो उनकी लाइवलीहुड सस्टेन कर देगा दोबारा, तो ये अच्छा कदम है, ठीक है। आप कुछ एग्जाम्पल देख लीजिए माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के। बेसिकली जो मेन पेड़ में लकड़ी होती है, जो नॉन टिम्बर प्रोडक्ट्स होते हैं ना, वो आते हैं माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, क्योंकि पेड़ से हमको लकड़ी के अलावा बहुत कुछ मिलता है और वही आते हैं माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में। अब 49 की लिस्ट यहां पे जारी करी गई है, वो आप पूरा देख सकते हैं मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे, पर उसमें से कुछ एग्जाम्पल मैं लाया हूं आपके लिए। Examples of minor forest produce, कुछ एग्जाम्पल जानना बहुत जरूरी है। टैमरिंड, इमली, वाइल्ड हनी, गम, गोंद, साल लीव्स, बेल पल्प, बेल का जो आप शरबत पीते हैं ना उसकी बात करें, महुआ फ्लावर्स, जामुन की ड्राइड सीड्स, कम से कम 49 एग्जाम्पल से पूरी लिस्ट में देख रहा था, अब पूरे 49 तो ला नहीं सकता, तो मैं कुछ एग्जाम्पल ले आया, कुछ जो आप जानते भी हैं। Tamarind, wild honey, gum, sal leaves, bel pulp, mahua flowers, Jamuna, jamun, sorry जामुन जो आप खाते हैं ना, उसकी ड्राइड सीड, इनकी भी बहुत डिमांड होती है। तो ये अच्छा कदम लिया है सरकार ने, एंड हमारे एग्जाम्स के लिए तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट टॉपिक बन ही जाता है। क्लियर? चलिए कहानी आगे बढ़ाते हैं। एक और क्वेश्चन इससे related, then we are done. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Is bamboo considered a minor forest produce? तो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की लिस्ट तो थोड़ी सी देखी है आपने, क्या बैम्बू इसमें आता है? बाँस जो बोलते हैं bamboo. The answer is yes, अब आता है। ठीक है, 2017 में अमेंडमेंट करा गया था और एक्चुअली टिम्बर को जो फॉरेस्ट एक्ट था ना, उसे 2017 में अमेंड करा गया और अब नहीं, सॉरी बैम्बू की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। सो 2017 में फॉरेस्ट एक्ट को अमेंड करा गया और बैम्बू जो है ना अब किसमें आता है? नॉन टिम्बर प्रोडक्ट। अब टिम्बर में नहीं आता क्योंकि टिम्बर प्रोडक्ट्स के लिए रूल्स बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। किस तरह से उनको काट के कैसे जो भी प्रोसेस होता है वो बहुत स्ट्रीमलाइंड है और काफी स्ट्रिक्ट रूल्स हैं, ठीक है, गवर्नमेंट के पूरे रूल्स हैं। पर बैम्बू को नॉन टिम्बर प्रोडक्ट अब बना दिया गया है, तो रूल्स में एक रिलैक्सेशन मिलता है, which is very important for specially the forest dwelling communities, ठीक है। तो ये चेंज 2017 में करा था। अब स्टेटस जान लो, बैम्बू ये जो बाँस होता है वो क्या होता है? It is a non timber produce और उसको माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में माना जाता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। अब खबर ये है जो मैं आपको बता रहा हूँ, अभी हम ट्राइबल की बात कर रहे थे, अब थोड़ा नॉर्थ ईस्ट की तरफ शिफ्ट करना पड़ेगा। देखिए नॉर्थ ईस्ट इंडिया के जितने भी बैम्बू रिजर्व है उसमें से 60% कहाँ से आते हैं? North eastern part of India. तो इसलिए कभी भी नॉर्थ ईस्ट पे क्वेश्चन बनता है, डिस्कशन होता है, इंटरव्यू होता है, आपको उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बैम्बू का साइटेशन जरूर करना चाहिए। उस पॉइंट के बिना आंसर अधूरा है। और यहाँ देख लीजिए इवेंट क्या है, यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट एक एमओएस है, इंडिपेंडेंट चार्ज में डोनर, डोनर मतलब development of north eastern region, ठीक है। तो इसके एमओएस कौन है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। ये जो पीएमओ है ना, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, उसमें भी एमओएस है जितेंद्र सिंह जी, ठीक है। तो इनके इंटरव्यूज काफी देखते रहते होंगे आप। खैर अभी फिलहाल हम इस डिपार्टमेंट की बात कर रहे हैं, development of north eastern region. इसके इंचार्ज कौन है अभी? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में डिस्कशन, एक जो फंक्शन था उसमें यह बोला है, जो बात बोली वो जरूरी है। तो जितेंद्र सिंह जी ने यह बोला है that bamboo is vital to India's post Covid economy, ठीक है, and will provide an opportunity for India to emerge as economic power with the support of its bamboo resources, specially north east region.
तो अभी आप देख रहे हैं पिछले दो सालों में भी किसकी बात चल रही है, कोविड नाइनटीन से रिकवरी के लिए हम कुछ ऐसी चीजें ले रहे हैं जो हमारी खासियत है, जिससे लाइवलीहुड रिकवर कर सकती है, ठीक है। तो हर बार कंट्री के डेवलपमेंट के लिए आयरन और स्टील की बात करना जरूरी नहीं होता, ठीक है, ये भी बहुत जरूरी चीजें हैं जो हमारी इकोनॉमी का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। चलिए, तो क्लियर है बात, वरना हम हर, हर बार किसकी बात करते हैं, राइस की बात कर ली, वीट की बात कर दी, मैन्युफैक्चरिंग की बात कर दी, सर्विस की बात कर दी, आयरन स्टील हैवी मैन्युफैक्चरिंग की बात कर दी, भाई ये चीजें भी तो हैं and they have great contribution. कैसे देखिएगा, तो क्लियर हुई बात कि मिनिस्टर ने क्या बोला है यहाँ पे, आगे देखिए एग्जाम्पल दिया उन्होंने, the total requirement of agarbatti in India is about two lakh thirty thousand per annum, और इसकी मार्केट वैल्यू पता है कितनी बनती टोटल, पाँच हजार करोड़ रुपए का आसपास। मतलब अगरबत्ती का जो मार्केट जो इंडिया में डिमांड है पाँच हजार करोड़ रुपए का पूरा डिमांड है। अब the problem is कि बैम्बू का रोल इंपॉर्टेंट होता है अगरबत्ती बनाने में, जो वो जो बीच में डंडा होता है जिसके ऊपर पूरा सेंट लगता है वो बैम्बू का होता है। अब हमारे पास कितना सारा बैम्बू है खासकर नॉर्थ ईस्ट रीजन में, फिर भी अगरबत्ती में हम इंपोर्ट कहाँ से करते हैं, we import a large bulk of it from countries like China and Vietnam. तो हम अपना ही पोटेंशियल क्यों ना यूज करें, इंपॉर्टेंट स्पेस है जहाँ पे यूटिलाइजेशन होना चाहिए, इससे पूरी कंट्री का और नॉर्थ ईस्ट का डेवलपमेंट बहुत ज्यादा होगा। एक और बात देख लीजिए, so bamboo can be processed into multiple products including biodiesel, green fuel, uh, wooden lumbers and plywood, which can change the entire face of the economy and create employment opportunities in multiple sectors. तो कोविड नाइनटीन रिकवरी, नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट, उन सब में बैम्बू का कितना बढ़िया आंसर आप बना सकते हो, और पॉइंट्स इतने सारे होने चाहिए, एक ही पॉइंट के आसपास नहीं घूम सकते। तो देखा आपने क्या पोटेंशियल है, कितना बढ़िया पोटेंशियल है बैम्बू में, इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। चलिए एक आखिरी चीज जो मैं आपसे बोल रहा था कि, अ, ये जो Indian, India forest amendment bill twenty seventeen, तो जो फॉरेस्ट एक्ट था उसमें ट्वेंटी सेवनटीन में जो अमेंडमेंट करा गया है वो अमेंडमेंट का एक हिस्सा देख लीजिए, उसके हिसाब से अब बैम्बू नॉन टिम्बर प्रोडक्ट है, मतलब it will be a minor forest produce. अब उसमें दो चीजें हैं इस चेंज के कारण जिसमें बैम्बू अब नॉन टिम्बर बन गया है, ठीक है। देखिए एक अंतर समझिए, अगर एक पेड़ लगा है, उस पेड़ की लकड़ी को काट के अगर मैं उसको बेचना चाहता हूँ तो it's a very tough process, उसके रूल्स होते हैं। ऐसा ही फ्री हैंड नहीं कि हमने पेड़ काटना शुरू कर दिया, बहुत सजा होती है फिर, मतलब डिपार्टमेंटल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वगैरह की बहुत सजा होती है, इसमें पेनल्टी बहुत हाई होती है, जेल होती है उन सब चीजों की। इसलिए नहीं, पर there are processes, कुछ पेड़ कट सकते हैं कुछ नहीं, वो पूरा एक रूल बुक है, ठीक है। पर टिम्बर प्रोडक्ट की जो लकड़ी होती है इसके रूल्स बहुत ज्यादा हैं। पर अगर मुझे पेड़ नहीं काटना, मुझे उसके ऊपर जो गोंद लगा हुआ है ठीक है, या फिर जामुन की जो सीड्स हैं वो निकालनी है, तो रूल्स थोड़े रिलैक्स होते हैं, ठीक है, खासकर उनके लिए who are forest dwellers, सबके लिए वो भी रिलैक्स नहीं होते, ठीक है। तो उसी की बात बैम्बू को नॉन टिम्बर बनाने से थोड़े रिलैक्सेशन हुए हैं, स्पेशली फॉर फॉरेस्ट ड्वेलर्स, जो लोग जंगल में ही परमानेंटली रहते हैं, खासकर ट्राइबल लोग, इसलिए बहुत फायदा पहुँचा है। चेंजेस क्या है वो देख लीजिए। अब नए रूल के बाद फॉरेस्ट लैंड में जो बैम्बू है वो फॉरेस्ट एक्ट के अंदर आएगा, ठीक है, and it will have a status of minor forest produce. इसलिए जो परमानेंट फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं इसे कल्टीवेट और हार्वेस्ट कर सकते हैं। कौन कर सकते हैं? जो परमानेंट फॉरेस्ट ड्वेलर्स, कल्टीवेट और हार्वेस्ट। पर अगर नॉन फॉरेस्ट लैंड में बैम्बू आ रहा है तो वो फॉरेस्ट इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के परव्यू के बाहर है। इस कारण से फार्मर्स उसे कल्टीवेट, हार्वेस्ट और ट्रेड भी कर सकते हैं। तो फर्क समझ गए फॉरेस्ट लैंड में और नॉन फॉरेस्ट वाले में। फॉरेस्ट में है तो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के परव्यू के अंदर आता है, पर परमानेंट फॉरेस्ट ड्वेलर्स उसे कल्टीवेट और हार्वेस्ट कर सकते हैं because वो किसमें आता है, it is a non timber product and minor forest produce. पर अगर नॉन फॉरेस्ट लैंड में बैम्बू है तो, तो वो फॉरेस्ट एक्ट के बाहर आता है, फार्मर्स उसे कल्टीवेट, हार्वेस्ट, ट्रेड कर सकते हैं। तो इतनी पिक्चर क्लैरिटी बहुत जरूरी है। हम सिर्फ करंट अफेयर्स के दो पैराग्राफ पढ़ के कहानी नहीं बना सकते, थोड़ा बैकग्राउंड में जाना पड़ता है, जिस बैकग्राउंड के बिना कहानी हर समय अधूरी रहती है। I hope आप क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इसी कारण थोड़ा वीडियो एक्चुअली लेट भी होता है, क्योंकि मुझे अब ऐसा लगता है कि मैं शॉर्टकट नहीं कर सकता कि बस खबर मिली। देखिए खबर तो आज के पेपर में मिलती है, उसको यूज करके सिर्फ आधी कहानी बताना is not justice, it is my duty जितना भी हो सकता है कि मेरे को बैकग्राउंड दूं उसमें, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, एक और इंपॉर्टेंट स्कीम। स्कीम क्या है या फिर उसमें डेवलपमेंट क्या है मैं बाद में बताऊँगा, पहले उस स्कीम का एक सवाल देख लेते हैं। Which is the implement agency of, अब देखो एक और ये योजना है पीएमबीजेपी, प्रधान मंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना। जन औषधि, औषधि मतलब मेडिसिन होता है, ठीक है। So who is the implementing agency of PMBJP, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल बनता है ये, ठीक है। आंसर देख लीजिए, फिर स्कीम के बारे में देखेंगे। आंसर है BPPI, BPPI, bureau of pharma PSUs of India. ये जो बॉडी है BPPI, bureau of pharma PSUs of India, this is the implementing agency of Pradhan Mantri Bharatiya Jan Aushadhi Pariyojana. अब इस परियोजना के बारे में थोड़ा जान लीजिए। उससे पहले आ, अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट देखिए कि ये जो है, अच्छा एक काम करें पहले जान लेते हैं इसके बारे में, फिर मैं आपको लेटेस्ट वाली खबर बताऊँगा, क्योंकि वरना आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे। ये देख लीजिए, यहाँ से बता रहा हूँ मैं। तो यह प्रधानमंत्री, ये जो पूरी स्कीम है, एक्चुअली खबर जो आज की है वो ये वाली है, ठीक है। अब पहले आपको जानना पड़ेगा स्कीम के बारे में। तो प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि औषधि केंद्र या स्कीम या कार्यक्रम आप बोल सकते हैं, जो भी आप मतलब कार्यक्रम बोलिए, प्रोग्राम स्कीम, उसका मतलब एक ही है। पर्पस देख लीजिए पहले।
सो एक्चुअली इस स्कीम के अंदर जो यहाँ पे वर्ड देखा था आपने, it was परियोजना, पर इस परियोजना के अंदर हम लोग केंद्र बनाते हैं, सेंटर्स बनाते हैं। तो आप यहाँ पे पी भी लिख सकते हैं परियोजना का, और उसके लिए जो केंद्र बनता है जहाँ से दवाइयाँ मिलती हैं तो आप केंद्र भी लिख सकते हैं, परियोजना भी लिख सकते हैं, मतलब दोनों का एक ही होगा। तो उसमें ये टेंशन मत लेना कि कहीं पे के लिखा है कहीं पे पी लिखा है, परियोजना बोलो केंद्र बोलो, मतलब एक ही। अब ऑब्जेक्टिव देखिए, making quality medicine available at affordable prices for all, particularly the poor and disadvantaged through exclusive outlets. और उन आउटलेट का नाम क्या है? प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र, PMBJAK। Objective क्या है? So as to reduce out of pocket expenses in health care. ये पूरा ऑब्जेक्टिव है स्कीम का। और ऑफिशियल वेबसाइट से मैं उसका विजन और मिशन आपके लेके आया हूं। It is very very important. Vision क्या है? To bring down the health care budget of every citizen of India through providing quality generic medicine at affordable prices. देखिए कितनी सिंपल भाषा में पूरा ऑब्जेक्टिव आपके सामने है। और मिशन क्या है इस पूरे कार्यक्रम का, प्रोग्राम का? Create awareness among public regarding generic medicines, create demand for generic medicines through medical practitioners, create awareness through education and awareness program that high price need not be synonymous with high quality, provide all the commonly used generic medicines covering all the therapeutic groups, ठीक है, and providing all the related healthcare products to under the scheme. तो जो बाकी जो हेल्थ केयर प्रोडक्ट होते हैं उनको भी स्कीम के अंडर लाने की बात चली। स्कीम समझ गए। अब डेवलपमेंट कल की खबर में क्या है वो देख लीजिए, ये रहा। सो भारत, ये प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र जो है इनका टर्नओवर बहुत बढ़ गया है, ठीक है। It has achieved a record sales turnover of 52 crore rupees. अब ध्यान रखिएगा, लॉकडाउन की वजह से जो लॉजिस्टिकल प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ऑब्वियसली कुछ असेंशियल सर्विसेज जैसे मेडिसिन चल रही हैं, बट फिर भी लॉजिस्टिकल सप्लाई चेन प्रॉब्लम तो आती है ना, क्योंकि जो बाकी चीजें बंद पड़ी हैं उसके बावजूद कितना बढ़िया ग्रोथ हुई है। तो इस बार रिकॉर्ड टर्नओवर कितना हुआ है? अप्रैल 2020 की बात चल रही है, 52 करोड़ रुपीस, और एज कंपेयर टू 42 करोड़ रुपीस था मार्च 2020 में, और 17 करोड़ था अप्रैल 2019 में। तो देख लीजिए, पिछले साल अप्रैल में 17 करोड़ था, पिछले महीने मतलब मार्च 29, अ, कहां गया ये मार्च 2020 में कितना था? 42 करोड़, और इस महीने कितना हो, इस महीने मतलब अब तो मई आ गया, मैं अप्रैल की बात कर रहा हूं, अप्रैल में 52 करोड़ था, ठीक है। तो पहले 17 करोड़, फिर पिछले मार्च, मार्च में बात कर रहे हैं 2020 में 42 करोड़, और अप्रैल 2020 52 करोड़। देखिए ग्रोथ कितनी ज्यादा है, ठीक है। तो ये बढ़िया चीज हो रही है। एंड जन औषधि केंद्र जो होते हैं इनकी medicine are cheaper by 50 to 90% of the average market price. तो ये इंपॉर्टेंट खबर बनती है। एक चीज और, ये बीपीपीआई है, ठीक। सो ये जो बीपीपीआई है जो इसे इंप्लीमेंट करता है, it has developed a Jan Aushadhi Sugam mobile app. एक ऐप भी बनाई गई है, किसके द्वारा?
Bureau of pharma PSU of India जो इसको इंप्लीमेंट करते हैं, ठीक है। ऐप का नाम है जन औषधि सुगम मोबाइल ऐप। ये क्या काम करती है? It is helping people in a big way to locate their nearest Jan Aushadhi Kendra and availability of affordable generic medicine with its price. तो पास सबसे नियरेस्ट स्टोर कौन सा है, uh, क्या अवेलेबिलिटी है जेनरिक मेडिसिन की और प्राइसेस क्या है। और थोड़ा बीपीपीआई के बारे में जान लीजिए। It was establish in December 2008 under department of pharmaceuticals government of India. और इसके सीईओ का नाम is important, Sachin Kumar Singh. तो Sachin Kumar Singh is the CEO of bureau of pharma PSUs of India, Sachin Kumar Singh. बस इतने फैक्ट्स आपकी ए टू जेड पूरा कवरेज कर देंगे और कुछ जानने की जरूरत नहीं है आपको। आइए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, ये क्वेश्चन देखा आपने, इसी का डिटेल्ड वीडियो मैं कल पूरा लाने वाला हूं, इसलिए आज सिर्फ क्वेश्चन कवर करेंगे और फिर डिटेलिंग कल करेंगे। इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखिए, कल फॉलो करेगा वीडियो इसका। ब्रू, ये डिस्प्लेस ट्राइबल्स हैं जो मिजोरम से डिस्प्लेस हुए हैं। अब इनको रीसेटल कहां करवाया जा रहा है? थर्टी थाउजेंड से ज्यादा ट्राइबल्स डिस्प्लेस हुए थे। अब इनके रीसेटलमेंट के लिए अग्रीमेंट जनवरी में साइन हो चुका है। इनका रीसेटलमेंट होने वाला है त्रिपुरा में। और त्रिपुरा में कुछ, अ, मिजो ग्रुप्स और कुछ लोग जो ईस्ट पाकिस्तान मतलब बांग्लादेश से उस टाइम पे डिस्प्लेस हुए थे बंगालीज, और कुछ मिजो ग्रुप्स ने इस जो ये प्रोसेस है ना, जहां पे ब्रूज जो कि मिजोरम से डिस्प्लेस हुए उनको आप त्रिपुरा में सेटल करा रहे हो, इसका अपोज किया। तो उनको लगता है कि एक तरह का डिविडेंड का मतलब जो पूरा डिविडेंड का इम्बैलेंस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, मतलब कि जो एज डिस्ट्रीब्यूशन है, जो भी डिविडेंड जो अब मतलब डिस्ट्रीब्यूशन होता है ना सोसाइटी में, वो पूरा इम्बैलेंस हो जाएगा, ऐसे लोग कह रहे हैं, ठीक है। सो ब्रू कौन है? मिजोरम की डिस्प्लेस्ड लाइफ ट्राइब्स, तीस हजार से ज्यादा लोग डिस्प्लेस करे गए थे, उनको त्रिपुरा में सेटल करवाए जा रहे हैं। अग्रीमेंट भी हो चुका है, इसमें भारत सरकार की एक पार्टी है, अ, उन्होंने भी अग्रीमेंट साइन किया है त्रिपुरा में। पर त्रिपुरा में कई मिजो ग्रुप्स और डिस्प्लेस बंगाली ग्रुप्स जो ईस्ट पाकिस्तान से आए थे वो अपोज कर रहे हैं। उनको लगता है कि एक, अ, डिविडेंड क्या पूरा एक, एक इम्बैलेंस हो जाएगा, ऐसा वो लोग कह रहे हैं, ठीक है। तो बट डिटेल कल के वीडियो में देखेंगे। तो समझ गए, Tripura is the answer. Next question, world press freedom day, world press freedom day कब सेलिब्रेट होता है? आंसर है कल था, थर्ड में। सो जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे है थर्ड मई को हुआ था, उससे रिलेटेड एक सवाल है, वेरी इंपॉर्टेंट। एक और रिपोर्ट आ गई फ्रेंड्स, और आप जानते हैं रिपोर्ट्स में पब्लिश कौन करता है और हमारी कंट्री का स्टेटस क्या है, ये काफी इंपॉर्टेंट सवाल बनता है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स ये 2020 का भी आ चुका है, इसे पब्लिश कौन करता है बताना है आपको। The answer is RSF. It is a international NGO. उसका फुल फॉर्म क्या है? Reporters without borders, RSF. Reporters, इसको आरडब्ल्यूबी मत बोलना, ये इसका एक्सपेंशन शायद फ्रेंच भाषा में होता है तो इसको आरएसएफ बोलते हैं, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। पहले आप ये देख लो, ये देखो, ये रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये इनका लोगो है और ये एक इंटरनेशनल एनजीओ है। अब इनकी रिपोर्ट आ चुकी है, रिपोर्ट का नाम क्या है? World press freedom index. अब इंडिया की हालत क्या है वो देख लीजिए।
हालत अच्छी नहीं है। सो 2020 की वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हम 142 नंबर पर हैं। पिछले साल 140 पे थे, उससे पिछले साल 138 पे थे। तो 2018 में हमारी रैंक 138 थी, 2019 में 140 हुई और 2020 में 142। हम लोग दो प्लेसेस शिफ्ट कर गए हैं as compare to last year, तो that is not a good sign. Top three countries कौन सी वो देख लीजिए। नम-, अ, 2020 की रैंक की बात कर रहा हूं। वैसे अगर आप इसकी वेबसाइट पर जाओगे ना, आपको 18, 19, 20 तीनों रैंक्स मिल जाएंगी, पर मैं सिर्फ टॉप थ्री की बात कर रहा हूं प्रेजेंट रैंकिंग की 2020 की। फर्स्ट पे नॉर्वे, सेकंड पे फिनलैंड और थर्ड पे डेनमार्क। ठीक है, ये कंट्रीज ऑलमोस्ट हर ह्यूमन इंडेक्स और या और फ्रीडम इंडेक्स में टॉप पर ही रहती हैं। ठीक है, चलो अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस रिपोर्ट को स्लैम किया है, मतलब इसे गलत बताया है। अ, union information and broadcasting minister जो है मिस्टर प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने ही हैज स्लैम the report. उन्होंने कहा है कि government will expose surveys that portray a bad picture about freedom of press in India. उन्होंने कहा है कि इंडिया में ऐसी हालत बुरी नहीं है, कुछ ऐसे सर्वेस इंडिया को बैड लाइट में प्रोजेक्ट करना चाहते हैं, उनको गवर्नमेंट एक्सपोज करेगी। तो गवर्नमेंट ने इस पर रिएक्ट करा है, वो आप देख सकते हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हो उस इंटरनेशनल एनजीओ की बात, आरएसएफ रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। मुझे पता नहीं याद आ रहा है कि ऐसा क्वेश्चन आ भी चुका, नहीं नहीं वो मेडिकल वाला क्वेश्चन था, ये नहीं था। सात आठ साल पहले यूपीएससी प्रीलिम में आया था, बट हर एग्जाम के लिए यूपीएससी प्री की बात कर लो, एसएससी की बात कर लो, एमबीए एंट्रेंस में जैट एग्जाम हो जाता है आपका, बैंकिंग एग्जाम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी सवाल है। ठीक है, और सवाल है बहुत सिंपल, बस आरएसएफ रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स याद रखना है आपको। ये देख लो, उनकी ऑफिशियल वेबसाइट से कहानी में लाया था, लोगों तो देख लिया ना आपने, अब देख लीजिए। ये एक इंटरनेशनल एनजीओ है, कहां बेस्ड है? पेरिस में। So Reporters Without Borders is an independent NGO with consultative status with United Nations, UNESCO, Council of Europe and the International Organization of the Francophonie, OIF. ठीक है, बाकी जानकारी दी है, not very important. It was founded by four journalists in the South French city Montpellier in 1985. It is one of the world's leading NGOs in the defense and promotion of freedom of information. ठीक है, बाकी कहानियां पढ़ लीजिएगा, उनकी वेबसाइट से मैं लाया हूं, पर इतनी जानकारी एग्जाम के लिए जरूरी होगी, काफी होगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8, एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, पॉलिसी आई, अ, जो प्राइवेट सैटेलाइट टीवी चैनल है उनके बारे में पॉलिसी आई है, ड्राफ्ट पॉलिसी, उस पर सवाल है, फिर पॉलिसी के थोड़े पॉइंट देखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अभी ड्राफ्ट पॉलिसी है, इसको अभी डिस्कशन के लिए दिया गया है, फिर फाइनल पॉइंट आएगा। तो क्वेश्चन पहले देख लो, फिर पॉलिसी पे चलते हैं। All private satellite TV channels have to take security clearance from which ministry? And the answer is home ministry. ये आईएनबी आंसर नहीं है, they don't have to take security clearance from information broadcasting, उन्हें कहां से लेना पड़ता है? Home ministry. So all private satellite TV channels have to take security clearance from ministry of home. अब देखिएगा, मैं आपको इस रिपोर्ट पे ले जाता हूं। मैंने एक्चुअली इस रिपोर्ट को एक्सेस किया, वेबसाइट पर है, आप आईएनबी मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे जाओ और आपको पूरी रिपोर्ट देखो, ये रिपोर्ट, ये पूरी रिपोर्ट आपके सामने। I think zoom in करने की जरूरत तो नहीं पड़ेगी, तो पूरी रिपोर्ट खोल के थोड़ा पूरा मत पढ़ो, बड़ी सी रिपोर्ट है पर थोड़े पॉइंट पढ़ सकते हो, तो देख लो।
The ministry of information and broadcasting, अब देखिए ये किसके बारे में रिपोर्ट है, uplinking and downlinking policy guidelines पिछली कब आई थी? 2011 में। उन्हीं को अपडेट करने के लिए बात चल रही है, उसी को अमेंड करा जा रहा है, जिसकी ड्राफ्ट आई, फाइनल नहीं हुआ अभी। तो 9 साल पहले जो पॉलिसी आई थी for private satellite TV channels and teleports, तो उनकी अपलिंकिंग और डाउनलिंकिंग पॉलिसी जो आई थी 2011, 2011 में, भी पूछ सकता है कि पिछली कब आई थी, ठीक है, उसी को अमेंड करने के लिए बात चल रही है, ठीक। So in order to address the changes, challenges from fast evolving broadcasting technologies, changes in market scenario and other operational developments in the broadcasting sector, ये चेंजेस लाए गए हैं। अब इसे पूरा मत पढ़ो, बस दो तीन जरूरी पॉइंट्स मुझे यहाँ पे लगे जो मैं बता रहा हूं आपको, बाकी चाहो तो आप पूरा पढ़ सकते हो, इट्स परफेक्टली फाइन। वो देखो नीचे बताता हूं मैं, इसका पॉइंट पांच छह पॉइंट मुझे बहुत काम के दिखे थे, मुझे बस एक मिनट दे दीजिएगा। सिक्स्थ पार्ट में मैंने देखा था, हाँ ये आ गया, ये कौन सा पार्ट, हाँ ये वाला, ये देखिएगा, दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट थे वो पढ़ लीजिए। एक तो अगर किसी भी चैनल को लाइव टेलीकास्ट करना है, ठीक, तो पहले क्या था कि 15 दिन पहले परमिशन लेनी पड़ती थी, थोड़ा रिलैक्सेशन ऑफ रूल्स है वो देख लीजिए। It is a relaxation for non news channels, तो ये उसी कैटेगरी का रिलैक्सेशन है। So a non news channel having permission under the guidelines may for the purpose of broadcasting an event live other than the event which is in the nature of news and current affairs, उसके अलावा बात हो रही है, ठीक है। Irrespective of the technology used for uplinking the event, अब प्रोसेस देखो, register itself online on the broadcast Seva, ये जो प्लेटफॉर्म है, at least 5 days preceding the first date of a live event. तो अब परमिशन की बात नहीं, बस रजिस्टर करना है आपको ब्रॉडकास्ट सेवा में 5 दिन पहले, और this is valid only for non news channels, बाकी के प्रोविजन अलग होते हैं, ठीक है। एक तो ये पॉइंट मुझे जरूरी लगा यहाँ पे। एक और यहाँ देखो आप, जो सबसे जरूरी बात है वो इसके अगले में ही थी, हम्म, हाँ, पेनल्टीज 11 तरह की, मतलब इन्होंने 11 तरह के वॉयलेशंस बताए हैं जिनकी पेनल्टीज भी अब यहाँ पे, तो there are 11 violations, पूरी लिस्ट ये रही, पर आप एक दो पढ़ लेते हैं। जैसे पहला देखो, डिले या फिर non intimation to the ministry about changes in the share holding pattern of the company, ऐसा करने पर वार्निंग एंड और prohibition of broadcast up to 30 days. तो अगर आपने शेयर होल्डिंग पैटर्न जो कंपनी उसमें चेंजेस करा और मिनिस्ट्री को बताया नहीं है, डिले कर दिया, तो फिर 30 दिन तक प्रोहिबिशन हो सकता है या वार्निंग दी जा सकती है, ठीक है। उसके बाद appointment of a director without prior permission of ministry, इसमें भी पूरे पेनल्टी प्रोविजन है, ठीक। तो ये पूरा देखो कितने की लिस्ट है, 11 की लिस्ट है, आप चाहो तो पढ़ सकते हो, ये जरूरी लगा मुझे। और, अ, एक चीज और मुझे जरूरी लगी तो मैं आपको बता दूं, हाँ ये रहा, ये बता रहा था मैं आपको कि अ कंपनी और एलएलपी, ठीक है, मेकिंग uh, मतलब जो, जो कंपनी है, it has to give the application under the guideline that shall be required to apply. So a company application, जो भी एप्लीकेशन कंपनी दे रही है under the guidelines, it shall be required to apply for security clearance in the format as prescribed by MHA. तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से सिक्योरिटी क्लियरेंस मिलता है और कितने टाइम के लिए मिलता है वो आप देख लो बस यहाँ पे, ये रहा। हम्म, हाँ, once security clearance is granted to the entity by Ministry of Home Affairs, it will be valid for 10 years. तो security clearance ministry of home देता है और 10 साल तक के लिए वैलिड होता है। बाकी उसके पूरे फॉर्मेट्स, प्रोसीजर्स इससे पहले दिए हुए हैं, उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है वैसे, ठीक। तो ये पूरी कहानी है। बाकी तो मैं बता ही दिया आपको कि company having permission under these guidelines shall not appoint a new person as director without prior approval of the ministry, ठीक। तो ये पूरा अप्रूवल्स की बात भी है, बाकी पूरा और बहुत सारी चीजें और लिखी हुई हैं, पर ये तीन चार चीजें मुझे जरूरी लगी। पूरी रिपोर्ट अगर आपको देखनी है, जरूरत तो नहीं है, जरूरी बात है जो मैंने बता दी आपको, पर आईएनबी मिनिस्ट्री में आपको वो होम पेज पर ही वेबसाइट पे थी इनकी रिपोर्ट जो मैंने देखी थी, आपको भी मिल सकती है, देख लीजिएगा, ठीक है। बट मेन पॉइंट बता दिए, 15 दिन मतलब कुछ समय दिया गया है इसको डिस्कशन करने के लिए, वो शायद 15 दिन मुझे एग्जैक्टली वो, वो विंडो नहीं पता, पर इस टाइम लोग देख सकते हैं, अपने ओपिनियन दे सकते हैं, एक्सपर्ट्स भी देख सकते हैं। फाइनल पॉलिसी जब आएगी तब उस पर और ध्यान देंगे, ठीक है। फिलहाल इतनी जानकारी काफी है। Question number 9, who is representing India? India की तरफ से कौन है counsel in the Kulbhushan Jadhav case at the ICJ, International Court of Justice? The answer is Harish Salve. ठीक है, आप जानते हैं Kulbhushan Jadhav is the retired navy officer of India, और मार्च 2016 में पाकिस्तान ने इनको पकड़ लिया था और अप्रैल 2017 में इनको सजा सुनाई गई थी, ठीक है, जो पाकिस्तान की मिलिट्री कोर्ट है उन्होंने, और इन पे इल्जाम क्या लगाए थे? एस्पियोनेज एंड टेररिज्म। एस्पियोनेज मतलब जासूसी, एस्पियोनेज एंड टेररिज्म के इन पे चार्जेस लगाए थे पाकिस्तान की मिलिट्री कोर्ट ने। ये अप्रैल 2017 की बात है, ठीक है। तो मार्च 2016 में इनको पकड़ा गया था, अप्रैल 2017 में चार्जेस लगाए गए थे मिलिट्री कोर्ट द्वारा पाकिस्तान में। एस्पियोनेज मतलब जासूसी और टेररिज्म के चार्जेस लगाए गए थे, जो इंडिया उसके खिलाफ लड़ रही है। एक चीज और, इनका जो एग्जीक्यूशन था उस पे स्टे लगा दिया गया है, मतलब ये स्टे किसने लगा है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने। तो वहाँ पे प्रोसीडिंग हम लोग जीते थे। सो, uh, हमने काफी लॉजिक दिए थे of Vienna convention for consular access, ऐसे बहुत सारे प्रोविजन है जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी के हैं कि उन्हें काउंसलर एक्सेस मिलनी चाहिए जाधव जी को, बहुत सारे और पॉइंट्स थे। तो अभी हम लोग अपर हैंड पे हम लोग केस जीते हैं कि उनका एग्जीक्यूशन स्टे हो गया है, अभी उनको एग्जीक्यूट नहीं करा जा रहा, ठीक है। बट अभी भी मतलब उनकी वापसी के लिए बहुत मतलब कोशिश करी जा रही है। और हरीश साल्वे जी ने अभी, अ, ये ब्रीफ भी मतलब एक कुछ, एक उन्होंने स्पीच या लेक्चर में बोला था कि कई प्रोसेस, मतलब इंडियन गवर्नमेंट काफी कोशिश कर रही है, कई लेटर्स भी लिखे गए हैं to convince the Pakistani government कि इनको छोड़ा जाए और इंडिया वापस बुलाया जाए। तो कोशिश चल रही है पूरा, केसेस भी लड़े जा रहे हैं, डायरेक्टली डिप्लोमेटिक कोशिश भी करी जा रही है कि हो पाए, बट वो अभी तक हो नहीं पा रहा है। तो हरीश साल्वे जी का name is very very important, ये पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन, बस दो सवाल और हैं। नेसेट का सुना है ना, नेसेट क्या है? It is a parliament of Israel, और इजराइल में जानते हैं आप गवर्नमेंट फॉर्मेशन का बहुत चक्कर चल रहा है, ठीक है। बहुत सारे देश हैं, जैसे इराक में प्रॉब्लम आ रही है अभी, अफगानिस्तान में देखो कितना चक्कर हो रहा है अब्दुल्ला अब्दुल्ला और अशरफ घानी के बीच में, तो अभी इसराइल में भी प्रॉब्लम चल रही है। और ऐसे टाइम पे government formation problems are more severe because हर देश में कोरोना फैला हुआ है, उससे लड़ने के लिए सरकार की स्टेबिलिटी चाहिए, ठीक है। अब देखिए, हमें बताना है कि नेसेट जो कि पार्लियामेंट है इसराइल की, उसके स्पीकर कौन है, और यहां से एक इंपॉर्टेंट खबर भी निकल के आने वाली है। पहले आंसर देख लो, बेनी गेंट्स। तो आप जानते हैं दो कॉम्पिटिटर है, पीएम कौन है इसराइल के? बेंजामिन नेतन्याहू, ठीक। अब बेंजामिन नेतन्याहू और बेनी गेंट्स, ठीक है, ये लोग मिलके सरकार बनाने की बात कर रहे हैं, पर और उम्मीद भी है कि सरकार बन जाएगी, पर सुप्रीम कोर्ट जो वहां की उसमें केस चल रहा है, दो केसेस चल रहे हैं। पहला केस किस बारे में? बेंजामिन नेतन्याहू के अगेंस्ट काफी क्रिमिनल चार्जेस हैं फॉर करप्शन, उस पे केस चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट बातें सुन रही है सब लिटिगेंट्स की, और बेनी गेंट्स और बेंजामिन नेतन्याहू के बीच में जो अग्रीमेंट हुआ सरकार बनाने का, उस पे भी सुप्रीम कोर्ट में अभी प्रोसीडिंग चल रही है। तो सुप्रीम कोर्ट इन दो इश्यूज के बारे में क्या बोलता है, this is very very important. हो सकता है दोबारा इलेक्शन कराने पड़े शायद, depending on the judgement of Supreme Court. तो बेंजामिन नेतन्याहू पे चल रहे करप्शन चार्जेस के ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट बातें सुन रहा है, और गैंट्स, बेनी गैंट्स जो है और नेतन्याहू के बीच में जो ये चल रहा है अग्रीमेंट की सरकार बना सकते हैं साथ में, उसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट सुन रही है। तो ये इनका वर्डिक्ट, जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आएगा, it will be very very important. और अभी पिछले एक साल से भी कम टाइम में तीन इलेक्शन हो चुके हैं इजराइल में, अगर गड़बड़ होगी जजमेंट में तो चौथा फिर से हो जाएगा। तो काफी अनस्टेबिलिटी चल रही है, we'll have to follow up कि सुप्रीम कोर्ट क्या बोलते हैं। अगले कुछ दिनों में कुछ वर्डिक्ट आना चाहिए, उसको हम फॉलो अप जरूर करेंगे अर्जेंटली, ठीक है friends. Last question for the day, sports की फील्ड से। इस इवेंट का रेफरेंस था स्पोर्ट्स के पेज में, तो मैंने बता दिया। 2021 में जो आईसीसी वर्ल्ड कप है विमेन का, वो कहां होने वाला है? इंपॉर्टेंट फैक्चुअल सवाल, कई बार पूछ लेते हैं सवाल स्पोर्ट्स की फील्ड से। आंसर है न्यूजीलैंड। अब कोविड नाइनटीन का असर इस पे आता नहीं पता, वो अभी पता नहीं, पर फिलहाल शेड्यूल्ड है न्यूजीलैंड में 2021 का आईसीसी विमेन वर्ल्ड कप। ये ध्यान रखिएगा, New Zealand is very very important. सवाल पूछ लेते हैं इस तरह के, we have to be careful sports की फील्ड से, क्योंकि स्पोर्ट्स के सवाल सिंपल होते हैं, उनको लाइटली नहीं लिया जा सकता। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थे आज के top, actually top top 11 questions जो मैंने कवर करवाए with all the additional concept. अगर कंटेंट पसंद हो तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, और आज दिन में जो इकोनॉमिक्स का वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है उसको देखना मत भूलिएगा। ठीक है, कमेंट जरूर करिएगा अपने फीडबैक्स और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कर लिया है तो बगल में जो बेल का निशान है उसको दबा दीजिएगा, तो वीडियो रिलीज होते ही नोटिफिकेशन आपको अपने मोबाइल पे या डेस्कटॉप पे या लैपटॉप पे मिल जाएगा, ताकि वीडियो मिस नहीं होगा। ठीक है, thank you, have a nice day.